अस्सलाम वालेकुम क्लास फाइव आज हमारा सोशल स्टडी का ट्वेंटी सेकेंड लेक्चर है। आज हम, कल हमने अपना Unit फाइव स्टार्ट किया था। हमने इसका एक पैराग्राफ देखा था कि एक गवर्नमेंट को चलाने के लिए हमें बेसिकली किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। क्या बेसिकली तीन कौन कौन सी चीज़ें हमें रिक्वायर्ड होती हैं। तीन चीज़ें होती हैं, एक लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। ये तीन चीज़ों से मिलकर गवर्नमेंट बनती है। Let us see the institutional working for these three things in our beloved country Pakistan. अब हम देखेंगे कि हमारे प्यारे मुल्क पाकिस्तान में ये तीन जो इंस्टीट्यूशंस हैं ये कैसे काम करते हैं। The official name of our country is Islamic Republic of Pakistan. यानी सबसे पहले हम अपने मुल्क का नाम देखते हैं कि हमारे जो ऑफिशियल नेम है हमारे मुल्क का वो क्या है, इस्लामी जमहूरिया Pakistan. Pakistan means the land of the pure. Republic means democratic system. अब पाकिस्तान का मतलब है पाक सरजमीन और रिपब्लिक का मतलब है जमहूरी निज़ाम। Where everyone living in the country has has a say in the affairs of government, जहाँ हर किसी को अपने मुल्क में रहने की और अपने मुल्क और गवर्नमेंट के मामलात में दखल अंदाज़ी की दखल अंदाज़ी कर सके और अपने मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सके। In this sense Islamic Republic of Pakistan means the land of the pure in which people select sorry elect their representatives to rule on their behalf. इस सेंस में अब इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान का मतलब है कि वो सरज़मीन जहाँ पर लोग अपने नुमाइंदगान को अपने हुक्मरानी के लिए अपने बिहाफ पर चुनते हैं। When it is said that there is government of the people, अगर ये कहा जाए कि यहाँ लोगों की हुकूमत होती है, it does not mean that very every person can take part in the affairs of the country. इसका मतलब ये नहीं है कि हर शख्स जो है वो हुकूमती अफेयर्स में दखल अंदाज़ी करता है। In this elect in in this way affairs of the country can not be run smoothly. अगर हर शख्स जो है का मुल्क की मामलात में दखल अंदाज़ी करेगा तो मुल्क के मामलात जो हैं वो सही तरीके से चलाए नहीं जा सकते। In every locality people elect their representatives through voting. अब हर लोकेलिटी में यानी हर इलाके में हर हिस्से में मुल्क के लोग जो हैं वो अपनी वोटिंग के ज़रिए से अपने नुमाइंदगान को चूज़ करते हैं, चुनते हैं। Thus a councillor is elected. इस तरह जो छोटे छोटे एरियाज़ होते हैं इलाकों में काउंसलर जो हैं वो सिलेक्ट किए जाते हैं यानी उन्हें चुना जाता है। From एवरी लोकेलिटी हर लोकेलिटी से, हर इलाके से who tries to solve the problems of the people जो कि लोगों के मामला प्रॉब्लम्स जितने भी मसाइल होते हैं, उनको लोकल लेवल पर, यानी वहीं पर हल करने की कोशिश करते हैं। Then there is a chairman of the area और इसी तरह वह एक उस इलाके का चेयरमैन होता है। One member is elected for provincial assembly who knows the problems of the region और इसी तरह वहाँ उसी पूरे इलाके से एक सूबाई असम्बली के लिए एक रुकन को चुना जाता है जो कि उस इलाके के मसाइल को समझता है। In this way the opinion and affairs of the people living in a small locality reach from local to government. अब इसी तरह जो लोगों के मामलात और उनके ख़यालात जो होते हैं, जो कि उस छोटी सी लोकेलिटी में या छोटे से इलाके में रहते हैं, उनके तमाम मसाइल जो हैं उस लोकल इलाके से उठकर गवर्नमेंट ईवान तक पहुंच जाते हैं, नेशनल लेवल तक यानी कौमी सतह पर और पहुंच जाते हैं। और and efforts are made to solve the problems और फिर उनके तमाम मसाइल को हल करने की कोशिश की जाती है। अब इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन क्या है? The will of the state is expressed through government. अब जो वो उस रियासत की जो विल होती है या उसकी जो मर्ज़ी होती है उसको गवर्नमेंट जो है वो एक्सप्रेस करती है, यानी उसको शो करती है। Structure of the federal government. अब हम पढ़ेंगे कि हमारी वफाकी हुकूमत का ढांचा क्या है, यानी कैसे हमारी वफाकी हुकूमत बनती है। In Pakistan federal parliamentary system of government is enforced. Pakistan में फेडरल पार्लियामेंट्री यानी वफाकी पार्लियामेंट पार्लियामेंट्री निज़ाम जो निज़ाम हुकूमत जो है वो लागू किया गया है। Federation of Pakistan includes the four provinces. अब पाकि रियासत पाकिस्तान जो है उसमें चार सूबे शामिल हैं, ट्राइबल रीजन्स यानी कबायली इलाके हैं और फेडरल कैपिटल इस्लामाबाद और वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, ये एरियाज़ जो पाकिस्तान में हैं। The structure of the federal government is explained below. अब हम आपको वफाकी हुकूमत का जो ढांचा है वो हम यहाँ पर आपको बताते हैं। सबसे पहले है कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन मीन्स आइन, यानी मुल्क का आइन क्या है। The set of basic rules according to which the system of a state is governed is known as constitution. यानी हमारे रूल्स का यानी असूलों का, बेसिक असूलों का जो एक मजमुआ है जिसके मुताबिक हम जो है मुल्क का निज़ाम चलाते हैं, हुकूमत जो है, हुकूमत हुक्मरान जो हैं हुकूमत करते हैं, उन तमाम असूल क़वायद के मुताबिक उन सब को हम कॉन्स्टिट्यूशन या आइन कहते हैं।